तो क्वेश्चन नंबर वन जो आपके स्क्रीन पर रहा, ये तराइन की जो दूसरी लड़ाई थी उसमें पृथ्वीराज चौहान को किसने पराजित किया था? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि भाई जो तराइन की दूसरी लड़ाई थी उसमें पृथ्वीराज चौहान को किसने पराजित किया था? तो सबसे पहले इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप जो भी दो मुझे मालूम है, लेकिन तराइन जो है वो कहाँ पड़ता है? हरियाणा में पड़ता है। आप ये चीज जरूर समझ लीजिए, मतलब पहली इंफॉर्मेशन कि तराइन कहाँ पड़ता है, हरियाणा में पड़ता है, ये चीज। दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि जिन पृथ्वीराज चौहान के बारे में यहाँ चर्चा की जा रही है, ये पृथ्वीराज चौहान असल मायने में है राय पिथौरा थर्ड। जितने भी लोग आंसर कर रहे हैं आप सभी से रिक्वेस्ट है कि ठीक है आंसर तो आप करिए। पृथ्वीराज चौहान इतिहास में पृथ्वीराज चौहान तीसरे नंबर के हैं वो जो तराइन की दूसरी लड़ाई में किससे हारते हैं? मोहम्मद गौरी से हारते हैं। और मैं जल्दी से आपको एक चीज बता दूं कि पृथ्वीराज चौहान जो हैं ये उस समय राजपूतों में सबसे शक्तिशाली हैं और दिल्ली और अजमेर के दरअसल में ये शासक हैं। तो दिल्ली और अजमेर पृथ्वीराज चौहान ने अपने अधीन किया हुआ है और ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है। और पृथ्वीराज चौहान इतने शक्तिशाली हैं कि इनका साम्राज्य विस्तार जो है ये पाकिस्तान तक जाता है। और पाकिस्तान में याद करिए एक किला है, शायद आपने कभी सुना हो, भटिंडा का किला या तबरबंद का किला, जिस वजह से तराइन की लड़ाई की शुरुआत हुई थी। तो भटिंडा या तबरबंद के किले तक इनका अधिकार क्षेत्र है। मतलब दिल्ली से ये पाकिस्तान के पंजाब प्रांत तक अपनी हुकूमत कायम रखते हैं। तो ये जितने भी लाइन में लिख रहा हूं ये सब आपके लिए क्वेश्चन है। अब यहां पर चूंकि इस क्वेश्चन के राइट आंसर में मोहम्मद गौरी का जिक्र आ रहा है, तो चलिए मोहम्मद गौरी के बारे में कुछ पॉइंट आपको बता दूं जिनको आप हमेशा याद रखेंगे और ये क्वेश्चन के पॉइंट हैं। जिस मोहम्मद गौरी की बात आप कर रहे हैं बिल्कुल सही आंसर है। इस मोहम्मद गौरी का वास्तविक नाम है मोहम्मद बिन साम। पहला क्वेश्चन, क्या आपको ये चीज पता थी कि मोहम्मद गौरी का वास्तविक नाम मोहम्मद बिन साम है? नहीं पता थी, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, इसको जरूर याद रखिएगा। दूसरी सबसे इंपॉर्टेंट चीज, मोहम्मद गौरी का ये नाम मोहम्मद बिन साम कहाँ मिलता है? तो जब हम पढ़ते हैं दहली वाला सिक्का। अगला क्वेश्चन आ चुका है आपके आगे या आपके सामने आपको दिख रहा होगा कि दहली वाले सिक्के का संबंध जो है वो किससे होता है। तो दहली वाला सिक्का ही बताता है कि पृथ्वीराज चौहान थर्ड और मोहम्मद गौरी के बीच असल में कैसा रिलेशन था।
मतलब इन दोनों के बीच में शत्रुता थी, एक दूसरे को मार दिया था। कुछ इतिहासकार कहते हैं, मिनहाजुल सिराज कहते हैं कि पृथ्वीराज चौहान को मार दिया गया था गौरी के द्वारा। चंद बरदाई जो पृथ्वीराज चौहान का दरबारी इतिहासकार है, वो कहता है कि गौरी को मार दिया गया था गजनी में। सच्चाई ये नहीं है, क्योंकि जो रियलिस्टिक व्यू है वो इससे मिलता है। तो दिल्ली वाला सिक्का जो है उसकी जो सबसे बड़ी खासियत है, याद रखिएगा कि इस सिक्के में दो चीजें हैं। सिक्के के एक साइड में याद रखिएगा शिव की आकृति है और शिव की आकृति के नीचे जो है पृथ्वीराज चौहान देवनागरी लैंग्वेज में लिखा है। पृथ्वीराज चौहान थर्ड देवनागरी लैंग्वेज में लिखा हुआ है सिक्के के एक साइड। और सिक्के के दूसरे साइड जो है वो मोहम्मद बिन साम लिखा हुआ है। तो मोहम्मद बिन साम जल्दी से बता दीजिए किसका नाम है, महमूद गजनी का कि मोहम्मद गौरी का? और ये मोहम्मद बिन साम जो है ये अरबिक लैंग्वेज में लिखा हुआ है। तो इस तरह से आपको ये चीजें जो मैंने आपको बताई ये आपको याद रखनी है। फिर भी इसके अलावा जो चीजें आप देख रहे हैं, मतलब राइट आंसर सी के अलावा यदि आप आंसर देख रहे हैं ए, तो चलिए मैं आपको एक काम की बात जो बताता हूं जो आपको याद रखना है। महमूद गजनबी, महमूद गजनबी जो है ये एक ऐसा सुल्तान था जिसके दरबार में दरबारी इतिहासकार उतबी था, जिसके दरबार में अल-बरूनी था, जिसके दरबार में बेहाकी था, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज जिसने शाहनामा लिखी थी, जिसके दरबार में फरदौसी था। तो ये चीजें आपको याद रखनी है। कुतुबुद्दीन ऐबक के बारे में कहा जाता है कि गुलाम वंश का संस्थापक है ये, और गुलाम वंश में जो कुतुबी शाखा है उससे दरअसल में, या गुलाम वंश की कुतुबी शाखा को इसने शुरू कराया था। और सबसे लास्ट में अगर आप बात करते हैं अलाउद्दीन खिलजी की, तो अच्छे से सुनिएगा, मैं अलग कलम से इसको लिख रहा हूं, कलर से लिख रहा हूं, ये इसलिए ताकि जो दो लाइन लिखूंगा दोनों के दोनों आपको क्वेश्चन में याद रखने हैं। पहले है आ से अलाउद्दीन और आ से अलाई दरवाजा। तो कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद का दक्षिणी द्वार अलाई दरवाजा, जल्दी से बताइए किसने बनवाया था? नाम है अलाउद्दीन खिलजी। धर्म को राजनीति से किसने पृथक रखा था? अलाउद्दीन खिलजी। एक नया धर्म कौन चलाना चाहता था? अलाउद्दीन खिलजी। सिकंदर सानी को अपने को किसने कहा? अलाउद्दीन खिलजी। पहला ऐसा शासक जिसने मलिक कफूर की बदौलत, मलिक कफूर एक हिजड़ा व्यक्ति था, हजार दीनारी था, तो मलिक कफूर की बदौलत इसने उत्तर भारत को फतेह किया।
ये जितनी भी बातें मैंने आपके सामने बताई हैं कि अलाई दरवाजा किसने बनाया, धर्म और राजनीति का पृथक्करण सबसे पहले किसने किया, नया धर्म कौन चलाना चाह रहा था, अपने आप को सिकंदर ईसानी किसने कहा और मलिक कफूर किसका विश्वासपात्र सेना नायक था, इन सभी सवालों का आंसर होगा आपका अलाउद्दीन खिलजी। ठीक है, चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। चलते हैं क्वेश्चन नंबर सेकंड की तरफ। पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गौरी ने किस युद्ध में हराया था? क्वेश्चन बहुत अच्छा है और इस क्वेश्चन में एक छोटा सा चेंज जो मेरे को करना है, चंदावर का जो बैटल है ये ग्यारह सौ चौरानवे में हुआ था। हालाँकि कुछ किताबें और इतिहासकार तिरानवे मानते हैं, लेकिन सच्चाई में ये है। चलिए तो अब बताइए कि पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गौरी ने किस युद्ध में हराया था। तो इसके लिए मैं एक बिल्कुल सिंपल सी चीज आपको बता दे रहा हूं। इन दोनों के बीच में मतलब तराइन वॉर जो है या तराइन की जो लड़ाई है, आपको भी पता है इतिहास में ये टोटल दो हुई हैं। तो Tarain war first, Tarain war second. तो तराइन वॉर जो फर्स्ट हुई है, याद रखेंगे आप, तराइन वॉर फर्स्ट में पृथ्वीराज चौहान वर्सेस गौरी, और जो दूसरी लड़ाई हुई है तराइन की, और तराइन मैंने बता दिया है आपको कि ये कहाँ पड़ता है, तराइन हरियाणा में है। आजकल इस तरह के क्वेश्चन कॉम्पिटेटिव एग्जाम में पूछे जा रहे हैं कि जहां जो लड़ाइयां हुई हैं ना, वो बैटल फील्ड दरअसल में किस रीजन से रिलेटेड है। अब अगर मैं दूसरे तराइन के दूसरे युद्ध की बात करूं तो उसमें भी पृथ्वीराज चौहान का मुकाबला गौरी से ही हुआ है। अब आप बड़े ध्यान से मेरी बात सुनिएगा, कॉम्पिटेटिव एग्जाम में जब भी क्वेश्चन आया है तो क्वेश्चन यहाँ से फंसाने वाला आया है। कैसा फंसाने वाला आया है मैं बड़े आराम से आपको बता रहा हूं, समझने की कोशिश कीजिएगा। तराइन प्रथम के युद्ध में कौन जीतता है? तो तराइन प्रथम के युद्ध में जो जीतता है उसको मैं ब्रैकेट में ले लिया, मतलब पृथ्वीराज चौहान जीते थे। अगर मैं पूछूं आपसे कि तराइन सेकंड के युद्ध में कौन जीता था, तो तराइन सेकंड के युद्ध में गौरी जीता था। इसका मतलब अब आपको शायद कहानी एकदम क्लियर दिख रही होगी कि पृथ्वीराज चौहान को मोहम्मद गोरी ने किस युद्ध में हराया था। आप खुद देख सकते हैं, जैसा चैन सिंह ने कहा बिल्कुल सही है चैन, दूसरा आंसर एकदम सही है। मतलब तराइन ग्यारह सौ बानवे में जो तराइन का सेकंड युद्ध हुआ, इस युद्ध में कौन हारा है? पृथ्वीराज चौहान। और इस युद्ध के इतने मायने हैं, यदि मैं आपको बताऊं कि इसी युद्ध के बाद से भारत में, मतलब तराइन सेकंड युद्ध के कारण ही भारत में, मैं यहां लिख दे रहा हूं, ये तराइन सेकंड के परिणाम जो हैं ये आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। मोहम्मद गौरी के दिशा निर्देशन में भारत में तुर्की साम्राज्य स्थापित हुआ। तो अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत में, देखिए ये अलग से क्वेश्चन लिख रहा हूं, भारत में तुर्की साम्राज्य किसने स्थापित किया? आंसर है आपका मोहम्मद गौरी। ये चीज अगर मैं आपसे पूछूं कि भारत में तुर्की साम्राज्य की नींव किसने डाली, तो याद रखिएगा इसका भी आंसर है मोहम्मद गौरी। स्थापित करने को ही नींव डालना बोलते हैं। अब अगर मैं आपसे पूछूं कि जो तुर्की साम्राज्य है मोहम्मद गौरी के दिशा निर्देशन में, मोहम्मद गौरी एक मुस्लिम व्यक्ति है, तो अगर मैं आपसे क्वेश्चन थोड़ा घुमा कर पूछूं कि भारत में तुर्की की जगह वर्ड यूज कर दूं मुस्लिम, सिर्फ एक वर्ड यूज कर दिया, तुर्की की जगह वर्ड यूज कर दिया मुस्लिम, तो भारत में मुस्लिम साम्राज्य को स्थापित किसने किया? इस क्वेश्चन का भी आंसर है मोहम्मद गौरी। और अब यदि इस क्वेश्चन को मैं बोलूं कि भारत में मुस्लिम साम्राज्य की नींव किसने डाली है, तो इस क्वेश्चन का भी आंसर है मोहम्मद गौरी। मतलब आप खुद देख लीजिए, ये जो युद्ध का परिणाम है, इस युद्ध का परिणाम में ये हुआ कि भारत में, और यहाँ भारत का मतलब मैं एक चीज साफ-साफ बता दूं, जो भी मुझे सुन रहे हैं, जैसे चैन सिंह ही मुझे सुन रहे हैं या जब भी आप सब मुझे सुने, तो भारत का मतलब उस समय भारत दो हिस्सों में डिवाइड था, उत्तरी भारत और दक्षिणी भारत। मोहम्मद गौरी की जीत तराइन सेकंड का युद्ध दक्षिणी भारत में कोई भी इंपैक्ट नहीं डालता है, सिर्फ उत्तरी भारत में मुस्लिम साम्राज्य की नींव पड़ती है, उत्तरी भारत में मुस्लिम साम्राज्य स्थापित होता है। तो इतनी बारीकी मीन्स में चेक होती है। तो ये चीज आप बहुत अच्छे से क्लियर रखिएगा कि तराइन सेकंड की वॉर का जो मेन परिणाम था वो भारत में तुर्की साम्राज्य, भारत में मुस्लिम साम्राज्य स्थापित होना ठीक है, प्रीलिम्स के हिसाब से ये सही है, लेकिन जब आप मेंस में पहुंचेंगे तो आपको इतनी पैनिक नजरों से देखना होगा कि पृथ्वीराज चौहान जो हारे हैं और उसके जस्ट बाद अगर हम बात करें तो पृथ्वीराज चौहान की हार उत्तर भारत की असल में हार थी। तो उत्तर भारत में मुस्लिम साम्राज्य स्थापित हुआ है इनके द्वारा। अब इसके बाद चंदावर का युद्ध आपको भी पता है, शायद आपने कभी ना कभी तो पढ़ा होगा इस बारे में कि गौरी और जयचंद, जी हाँ ये वही जयचंद हैं जिनकी बेटी संयोगिता से बेइंतहा मोहब्बत करते थे पृथ्वीराज चौहान। तो गौरी और जयचंद के बीच में बैटल होता है और याद रखेंगे ये जयचंद साहब जो हैं ये हार जाते हैं चंदावर की लड़ाई में। और जैसे ही चंदावर की लड़ाई में हार जाएँगे जयचंद, तो दो ही सबसे शक्तिशाली, दो ही राजपूत हैं उस समय पे जब गौरी का हिंदुस्तान में अटैक हुआ। सबसे शक्तिशाली राजपूत है पृथ्वीराज चौहान और सबसे विस्तृत साम्राज्य पृथ्वीराज चौहान से भी विस्तृत साम्राज्य था कन्नौज के गहड़वाल वंशी शासक जयचंद का।
तो जब जयचंद सरेंडर कर देता है चंदावर की लड़ाई में तो असल मायने में राजपूती शक्ति कुछ समय के लिए मानो सोसी जाती है, राजपूती शक्ति की तलवारों की खनक मानो कमज़ोर सी पड़ जाती है और फिर भारत में तेज़ी से कुतुबुद्दीन ऐबक के दिशा निर्देशन में मुस्लिम साम्राज्य प्रचारित और प्रसारित होता है। तो इस तरह से आपको जो मैंने मेन चीज़ें बताई वो आपको याद रखनी है। और ग्यारह सौ पंचानवे में मोहम्मद गौरी का एक दास है जिसका नाम है कुतुबुद्दीन ऐबक, वो रणथंबोर के किले को भी अपने अधीन कर लेता है। तो इस तरह से ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि रणथंबोर का किला जो हमेशा से हर मुस्लिम शासक के लिए जीत का महत्वपूर्ण बिंदु होगा, क्योंकि इतिहासकार ऐसा बताते हैं कि एक बार यदि किसी ने रणथंबोर के किले के अंदर शरण ले ली या कोई रणथंबोर के किले के अंदर है, इसका मतलब है जीत का परसेंटेज लगभग लगभग 95 परसेंट है। तो इसलिए हर शासक चाहता है या हर शासक चाहेगा कि उसको रणथंबोर का जो किला है वो हमेशा मिले। तो इसी प्रक्रम में पहली कोशिश भी किसने की, अगर हम गुलाम वंश की परंपरा की शुरुआत देखें तो कुतुबुद्दीन ऐबक ने। चलिए चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। अगला जो क्वेश्चन है कि किस लड़ाई में मोहम्मद गौरी के लिए दिल्ली क्षेत्र खोल दिया गया। अब ये जो क्वेश्चन है ये बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, आपको मुझे पता है एकदम क्लियर आंसर देते आएगा और आप देंगे भी एकदम क्लियर आंसर, और मुझे पता है इस क्वेश्चन का आंसर आप क्या करेंगे कि किस लड़ाई ने मोहम्मद गौरी के लिए दिल्ली के दरवाजे खोल दिए। यहाँ दिल्ली के दरवाजे से बेहतर वर्ड हो सकता था उत्तरी भारत के द्वार खोल दिए। तो याद रखेंगे दिल्ली के दरवाजे खोलने का मतलब ये तो पृथ्वीराज चौहान दिल्ली के शासक और अजमेर के शासक है, हर कोई दिमाग लगा लेता है, लेकिन उत्तर भारत के द्वार खुल गए, ये थोड़ा सा पीसीएस लेवल का क्वेश्चन हुआ। मतलब अभी तक जो आपने क्वेश्चन देखा कि किस लड़ाई में मोहम्मद गौरी ने दिल्ली के दरवाजों को खुलवाया, ये रेलवे ग्रुप डी वगैरह व्यापम का क्वेश्चन है, लेकिन पीसीएस के लिए अप्रोच है कि उत्तर भारत के द्वार खोल दिए। अब निश्चित रूप में वो लड़ाई कौन सी लड़ाई थी? ये लड़ाई थी तराइन की दूसरी लड़ाई। तो पहले मैं आपको ये थोड़ी सी बेसिक बता दूँ जल्दी से। तराइन की पहली लड़ाई कब हुई थी बेटा जी? आपको भी पता है ग्यारह सौ इक्यानवे में हुई थी, जिसमें कौन जीता था? पृथ्वीराज चौहान। गौरी को हार लगी थी, फिर वो अपने गृह प्रदेश गजनी लौट गया था। तराइन की दूसरी लड़ाई में अच्छे से सुनिएगा, तराइन की दूसरी लड़ाई जो ग्यारह सौ बानवे में हुई है, इसमें गौरी की जीत हुई है। आप में से कोई मुझे बता सकता है गौरी की जीत के कौन से दो प्रमुख हीरो हैं?
जिनसे संबंधित कॉम्पिटेटिव एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि तराइन सेकंड की लड़ाई जो गौरी ने जीती है वो किसके कारण जीती है, तो दो लोग निकल कर आते हैं गौरी की लाइफ में, और ऐसा माना जाता है कि अगर वही दो लोग आपकी लाइफ में हो तो आप हमेशा जंग जीतेंगे, चाहे वो जंग कैसी भी हो। और वो दो जो व्यक्तित्व हैं या वो जो दो लोग हैं उनमें एक है गुरु और दूसरा सबसे इंपॉर्टेंट, शायद भाई से भी बड़ा जिसके लिए हम दर्जा देते हैं, हमारा दोस्त। ये दो ऐसी शख्सियतें मिली मोहम्मद गौरी को, जिनकी बदौलत मोहम्मद गौरी ने तराइन की लड़ाई, स्पेशली सेकंड लड़ाई जो हिंदुस्तान के सबसे शक्तिशाली शासक से लड़ाई थी, पृथ्वीराज चौहान, जिसका फलसफा इतना बुलंद था कि ग्यारह सौ इक्यानवे में उसने सोचिए गौरी को अभयदान दे दिया था, वहीं ग्यारह सौ बानवे में क्यों हार जाएगा? क्योंकि कहीं ना कहीं ये वजह भी निकल कर आती है। गौरी को एक आध्यात्मिक गुरु मिलते हैं जिनका नाम है ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती। तो ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती जिन्होंने चिश्तिया परंपरा को हिंदुस्तान में शुरू कराया, तो वही ख्वाजा मोइनुद्दीन जो चिश्ती हैं ये गौरी के आध्यात्मिक गुरु हैं। ग्यारह सौ इक्यानवे में तराइन की लड़ाई हारने के बाद जब गौरी अपने गृह प्रदेश गजनी गया, तब सबसे पहले ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती ने ही गौरी के अंदर टूटे हुए दिल को जोड़ने की कोशिश की, टूटे हुए व्यक्ति को जोड़ने की कोशिश की और फाइनल में अल्लाह की इबादत, अपने ऊपर हौसला और इस तरह से आध्यात्मिक ज्ञान और विचारधारा के जरिए एक हारे और टूटे हुए इंसान को हिंदुस्तान का बादशाह बना के रख दिया। हमेशा जब मैं ये पॉइंट पढ़ाता हूं तो स्टूडेंट को ये चीज बताता हूं कि ग्यारह सौ बानवे के पहले आप गौरी के हालातों पर यदि नजर डालें तो आप पाएंगे कि गौरी टूटा हुआ आदमी था। दो दो लड़ाइयों में हार लगी थी उसको। ग्यारह सौ, माफी चाहता हूं, अगर मैं बात करूं ग्यारह सौ अठहत्तर में नेहरावाला की लड़ाई एक लेडीज से हारा था, नायिका देवी नाम था जिसका। ये तो कतई मंजूर ना था लेडीज से हारना, और ग्यारह सौ इक्यानवे में पृथ्वीराज चौहान से हारा। सोचो एक हारे हुए इंसान को जब गुरु का सानिध्य मिलेगा और वो भी ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती, तो हंड्रेड एंड वन परसेंट है कि जीत उनके पाले में है। इस्लामिक स्कॉलर बताते हैं कि मोइनुद्दीन चिश्ती जो हैं वो अल्लाह के देवदूतों में से एक माने जाते हैं। मतलब इस्लामिक रिलीजन में ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती का नाम बड़े सम्मान से लिया जाता है और उन्हीं का शागिर्द बना कौन, अच्छे से देख लीजिए, गौरी।
कहते हैं कि कुतुबुद्दीन ऐबक के दिशा निर्देशन में जितनी भी लड़ाइयाँ गौरी ने लड़ी हैं, सब लड़ाइयों में उन्हें जीत हासिल हुई है। आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, हालाँकि इस क्वेश्चन को मैंने आप लिखा नहीं है, लेकिन आपसे पूछ रहा हूँ, तुर्की शासन में गौरी की सफलता का वास्तविक श्रेय किसे दिया जाता है? तुर्की शासन में, क्योंकि मोहम्मद गौरी तुर्की हैं, गौरी की सफलता का वास्तविक श्रेय किसे दिया जाता है? अब इसका डिटेल आप सुनेंगे तो आप खुद ही चकित हो जाएँगे। अगर मोहम्मद गौरी ने सौ लड़ाइयाँ लड़ी हैं, एग्जाम्पल दे रहा हूँ, उन सौ लड़ाइयों में से यदि कुतुबुद्दीन ऐबक जिस भी लड़ाई में सेना नायक बन के निकला है गजनी से बाहर, इसका सीधा सा मतलब है कि इतिहासकार, स्पेशली इस्लामिक इतिहासकार, इस लड़ाई को पहले ही जीत के परचम में तब्दील घोषित कर देते थे। मतलब कई नजूमी ऐसे थे जिन्होंने कुतुबुद्दीन ऐबक के युद्ध में जाते ही अपनी गणनाएँ करके या गणना ना भी करके युद्ध का पहले ही हाल बता दिया था। 1178 में नेहरावाला की लड़ाई जो गौरी हारा और ग्यारह में तराइन की पहली लड़ाई जो गौरी हारा, अच्छे से सुन लीजिए, याद रखिएगा, क्वेश्चन है आपके लिए, इन दोनों लड़ाइयों का नेतृत्व खुद गौरी ने किया क्योंकि कुतुबुद्दीन ऐबक नहीं था पास में। और आफ्टर वन ईयर 1191 के बाद जब 1192 में तराइन की सेकंड लड़ाई में मोहम्मद गौरी सिर्फ बुत बने रहे, लड़ाई का पूरा कारवां जब संभाला कुतुबुद्दीन ऐबक ने, तो इनकी सैन्य कुशलता के कारण ही पृथ्वीराज चौहान जैसे शक्तिशाली शासक को भी घुटने टेकने पड़े। तो दो क्वेश्चन आपको याद रखना है कि गौरी के आध्यात्मिक गुरु कौन है, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि तुर्की शासन में गौरी की सफलता का वास्तविक श्रेय उनके गुलाम को दिया जाता है, जो गुलाम से कहीं ज्यादा बढ़कर था। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं कुतुबुद्दीन ऐबक की, जो गुलाम वंश की स्थापना करेंगे, जिनको पील बख्श कहा जाएगा, जिनको कुरान खां का टाइटल दिया जाएगा, चलता फिरता कुरान का इंसाइक्लोपीडिया माना जाएगा, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि अपनी खुद की बेटी की शादी करेगा कुतुबुद्दीन ऐबक अल्तुमिश से। और ये अल्तुमिश जिसको आप इल्तुतमिश कहते हैं, यही आगे चल के दिल्ली सल्तनत का वास्तविक संस्थापक बनेगा। तो इसमें जितने भी पॉइंट मैंने बोले हैं ये सभी आपके प्रीलिम्स के क्वेश्चन हैं, तो इसलिए बड़े डिटेल से, बड़े आराम से लेक्चर सुने और जो जो चीजें मैं आपको बताता चल रहा हूं इनको ध्यान रखें। जैसे अगली चीज, खानवा की लड़ाई का जिक्र जब भी हम करते हैं, हालाँकि खानवा की लड़ाई जो है ये बाबर जो मुगल वंश का संस्थापक था, जैसे मुस्लिम, अच्छा एक बात याद रखिएगा, अगर आपसे कभी कोई पूछे कि बाबर और मोहम्मद गौरी में क्या सिमिलैरिटी थी, तो दोनों की सिमिलैरिटी एक है, लेकिन थोड़ी थोड़ी शख्सियत से अलग।
मुगल साम्राज्य की नींव डाली थी बाबर ने। मुगल साम्राज्य की नींव बाबर ने डाली थी। मुस्लिम साम्राज्य की नींव गौरी ने डाली थी। तुर्की साम्राज्य का संस्थापक गौरी को कहते हैं और मुगल साम्राज्य का संस्थापक बाबर को कहते हैं। तो ये इनमें डिफरेंस है जो काफी क्लोज है। अगर आप पढ़ेंगे समझेंगे तो आपको इतनी बारीकियां भी इजीली समझ में आएंगी। तो बाबर और खानवा की लड़ाई किस किस के बीच में हुई थी? राणा सांगा। यदि आप ये पढ़ते हैं तो आज एक बार फिर से अपने नोट्स निकालिएगा और इसको फिर से खंगालिएगा। बाबर और राणा सांगा के बीच में लड़ाई हुई थी, ये सिर्फ आपको फाइव परसेंट नॉलेज है। असल मायने में राणा सांगा पूरा का पूरा राजपूत का ग्रुप बना के लेके आए थे और साथ ही साथ में बहुत सारे अफगानों को संगठित करके लेके आए थे। मतलब बाबर की लड़ाई, जिसको हम खानवा की लड़ाई कहते हैं, तो बाबर पहले पक्ष में तो ठीक है, दूसरा पक्ष राणा सांगा का है, तो समस्त राजपूती शक्ति और अफगानी शक्ति को साथ लेकर आया था राणा सांगा खानवा के युद्ध में। हालांकि इस युद्ध का परिणाम भी वही हुआ कि तुगलमा युद्ध नीति या रूमी पद्धति, मतलब आपने कभी ना कभी ये चीजें सुनी होंगी, बारूद और तोपखाने का उपयोग किया था बाबर ने और राणा सेंगा, राणा सांगा की सेना को जो सिर्फ जोश और तलवारों के बल पर चली आ रही थी, आग उगलने वाले अस्त्रों ने, जिनको अग्नेयास्त्र कहते हैं, पसीने छुड़ा दिए थे और इस युद्ध में राणा सांगा हारा था या मारा गया था। इसके बाद पानीपत की पहली लड़ाई मुझे बताने की जरूरत नहीं है, आपको डेट तक याद होगी कि 21 चार पंद्रह सौ छब्बीस, तो 21 चार पंद्रह सौ छब्बीस पानीपत का जो बैटल है, याद रखेंगे आप, बाबर वर्सेस इब्राहिम लोदी के बीच में ये लड़ाई होती है। इब्राहिम लोदी कौन है? लोदी सल्तनत के अंतिम शासक हैं, आपको पता होगा, लेकिन अब आप याद रखिएगा लोदी सल्तनत को ही पठान सल्तनत भी कहते हैं। तो पठान सल्तनत का अंतिम सुल्तान जो है वो है इब्राहिम लोदी। इसी को हराएंगे बाबर और मुगल वंश की स्थापना कर देंगे। तो इस तरह से ये क्वेश्चन यहां हुआ क्लियर। अब यदि मैं अगले क्वेश्चन की बात करूं, जिस क्वेश्चन से आपको मेरे को कुछ भी नहीं बताना है क्योंकि ज्यादातर चीजें मैंने ऑलरेडी आपके लिए क्लियर कर दी हैं कि तराइन की सेकंड लड़ाई क्यों मेंस तक में आपसे पूछी जाती है और प्रीलिम्स में पूछना तो बनता ही है। आज मुसलमानों की जो जमात आप देख रहे हैं हिंदुस्तान में, अगर असल मायने में देखा जाए कि भारत में इस्लाम का उदय किसने करवाया था, याद रखेंगे भारत में इस्लाम का उदय करवाया था अरबियों ने। मोहम्मद बिन कासिम उसका सबसे बड़ा व्यक्तित्व माना जाएगा। लेकिन यदि बोला जाए कि भारत में मुस्लिम साम्राज्य स्थापित किसने किया है, मुस्लिम उदय, इस्लामिक उदय की बात नहीं कर रहा हूँ मैं, मैं बात कर रहा हूँ भारत में इस्लामिक साम्राज्य, साम्राज्य। तो भारत में इस्लामिक साम्राज्य स्थापित किया जाएगा या भारत में तुर्की साम्राज्य स्थापित किया जाएगा मोहम्मद गोरी के द्वारा। और मोहम्मद गोरी वो पर्सनालिटी है जिसने तराइन की सेकेंड बैटल में, तराइन की दूसरी लड़ाई में सन ग्यारह सौ बानवे में पृथ्वीराज चौहान थर्ड को हराकर, जो राजपूतों में सबसे शक्तिशाली थे उनको हराकर तराइन की सेकंड बैटल को जीतते हैं और भारत में इस्लामिक साम्राज्य स्थापित करते हैं। तो इस तरह से भारत में मुस्लिम साम्राज्य या तुर्की साम्राज्य किस युद्ध से स्थापित होता है, आप याद रखेंगे तराइन सेकंड। लेकिन जिसे आप भारत बोल रहे हैं वो भारत असल में उत्तरी भारत है। मतलब तराइन सेकंड युद्ध का परिणाम ये हुआ बेटा जी, एक बार फिर से सुनिए, मैं उसी चीज को रिपीट कर रहा हूं। भारत में, यहां भारत का मतलब उत्तरी भारत में मुस्लिम साम्राज्य या तुर्की साम्राज्य की स्थापना हुई है मोहम्मद गौरी के द्वारा। हालाँकि युद्ध को लीड किया था कुतुबुद्दीन ऐबक ने। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। किस मुस्लिम शासक के सिक्कों पर लक्ष्मी देवी की आकृति बनी थी? अब आती है वो कहानी या अब आती है वो चीज जो आपके दिमाग में हमेशा से फिल्मों के जरिए या बातों के जरिए जो डाली गई है। जब किताबों के पन्ने आप असल में खंगालते हैं तब आपको जब रियलिटी पता चलती है, तो जो जहालत थी आपके दिमाग में जो शुरू से डाली गई थी, जो गलत है, उससे पर्दा हटता है। तो अब आप अच्छे से देख लीजिए, और कभी इस तरह की बातें चीतें अगर हों तो आप अपने दलीलें रख सकते हैं और 100% वो दलीलों पर सामने वाला जब सुनेगा, क्योंकि प्रैक्टिकली प्रूफ आप देंगे तो आपकी बात मानेगा भी। मेरा कहना यह था कि पृथ्वीराज चौहान यदि युद्ध हार जाते हैं तो पृथ्वीराज चौहान के साथ में क्या हुआ था। अब ध्यान से सुनिएगा, पृथ्वीराज चौहान जो कि युद्ध स्थल से भाग निकलते हैं, मतलब तराइन की बैटल से भाग निकलते हैं, और सिरसा नामक स्थान पर इनको पकड़ लिया जाता है और सिरसा नामक स्थान पर इनको पकड़कर इनको मार दिया जाता है। ऐसा मैं नहीं कह रहा हूं, ऐसा एक इस्लामिक इतिहासकार कहते हैं जिनका नाम है मिन्हाज उल सिराज। ये मिन्हाज उल सिराज वो व्यक्ति हैं जिन्होंने एक ग्रंथ लिखा था जिसका नाम है तबकात ए नासिरी। याद रखेंगे ये चीज, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तबकात ए नासिरी जो ग्रंथ है वो किसने लिखा था? मिन्हाज उल सिराज ने। और मिन्हाज उल सिराज के ग्रंथ तबकात नासिरी में यह साफ साफ लिखा हुआ है कि पृथ्वीराज चौहान की गला रेत कर हत्या कर दी जाएगी सिरसा के निकट, जो आज के समय में आधुनिक हिसार में पड़ता है। परंतु पृथ्वीराज चौहान थर्ड की डेथ का वाकया अगर आप उनके राज दरबारी चंद्रबरदाई के मुंह से सुनते हैं तो पृथ्वीराज रासो आपने सुना होगा, चंद्र बरदाई। तो चंद्र बरदाई जो कि पृथ्वीराज रासो में बताते हैं कि पृथ्वीराज चौहान को गुलाम बनाया गया गौरी के द्वारा, बेड़ियां डाली गई हाथों में, फिर इनको गजनी ले जाया जाएगा और गजनी ले जाकर इनकी आंखों को फोड़ दिया जाएगा और आंखों को फोड़ने के कारण फिर एक दिन ऐसा होगा जब शब्द भेदी बाण परंपरा को देखना चाहेगा कि सच में ये नॉलेज जो है पृथ्वीराज चौहान को आता है कि नहीं, तो गौरी इनकी टेस्टिंग लेगा और फिर इसी तरह से इनको मार दिया जाता है। मतलब गौरी की डेथ हो जाती है पृथ्वीराज चौहान के बाण मारने से और बाद में चंद्रबरदाई और पृथ्वीराज चौहान भी अपने को समाप्त कर लेते हैं। तो ये इतिहासकार, इंडियन इतिहासकार ऐसा बोलते हैं पृथ्वीराज चौहान के बारे में। लेकिन सबसे विश्वसनीय बात जो पता चलती है, याद रखेंगे, सबसे विश्वसनीय बात पता चलती है दिल्ली वाले सिक्के से। दिल्ली वाला सिक्का ये है कि दिल्ली वाले सिक्के में एक तरफ भगवान शिव की आकृति बनी है, शिव की आकृति के नीचे पृथ्वीराज चौहान जो है वो किस लैंग्वेज में लिखा हुआ है, देवनागरी लैंग्वेज में लिखा हुआ है। और दूसरे तरफ जो है घोड़े का चित्र बना हुआ है। याद रखेंगे इस्लाम में सबसे पवित्र पशु घोड़े को मानते हैं और घोड़े के चित्र के नीचे लिखा हुआ है मोहम्मद बिन शाम, और मोहम्मद बिन शाम जो लिखा हुआ है ये अरबिक लैंग्वेज में लिखा हुआ है। अब आप बोलेंगे सर इसमें तो कहीं हमको इस सिक्के में नहीं दिखा लक्ष्मी देवी की बनी आकृति। मैं आपको यही समझाना चाह रहा था, यदि सिक्के में एक साइड शिव की आकृति हो पर नीचे पृथ्वीराज चौहान लिखा हो, यदि सिक्के में एक दूसरे साइड घोड़े की आकृति हो और मोहम्मद बिन साम लिखा हो, इस सिक्के को कहते हैं दिल्ली वाला सिक्का। यही सिक्का बताता है असल में कि पृथ्वीराज चौहान के साथ में ऐसा कुछ भी नहीं हुआ जैसा कि ये दोनों इतिहासकार बताते हैं। असल में पृथ्वीराज चौहान जो है उन्होंने गौरी की अधीनता स्वीकार कर ली थी और कुछ समय यहां पर उन्होंने रूल किया है, और ये सिक्के इस बात के चश्मदीद गवाह हैं। क्योंकि यदि अगर ऐसा नहीं है तो फिर आप बताइए इन सिक्कों पर भगवान शिव की आकृति को इस्लामिक बंदा क्यों हिंदुस्तान जीतने के बाद में बनवाना चाहेगा? यह पृथ्वीराज चौहान ने ही गौरी के अंडर में कुछ समय वर्क किया है। इसी पृथ्वीराज चौहान ने कुछ समय के बाद एक सिक्के और जारी किए जिन पर देवी लक्ष्मी की आकृति बनी हुई थी। मतलब दो सिक्के मिलते हैं गौरी के टाइम पर। तो जो आप लोगों ने आंसर किया है ए, वो बिल्कुल सही कहा। लेकिन जो मुझे मेन चीज आपको समझानी थी, जो मुझे मेन चीज आपको बतानी थी, वो चीज थी ये, जो आप शायद समझ गए होंगे कि दो तरह के सिक्के हैं। लेकिन यदि मैं आपसे एक क्वेश्चन और पूछूँ कि उस शासक का नाम बताइए जिसने अपने सिक्कों पर कलमा खुदवाया था संस्कृत लैंग्वेज में, मतलब अल्लाह ही सर्वशक्तिमान है और पैगंबर उसके सच्चे रसूल हैं। जरा आप में से कोई बताएगा कि संस्कृत लैंग्वेज में सिक्कों पर कलमा किसने खुदवाया था? जी हाँ, भारत का पहला सुल्तान, न केवल भारत का पहला सुल्तान, इस्लामिक इतिहासकार मानते हैं दुनिया का पहला सुल्तान जिसे, वही है इसका आंसर। तो सिक्कों पर सबसे पहले कलमा खुदवाया था संस्कृत लैंग्वेज में, बंदे का नाम है महमूद गजनवी। तो महमूद गजनवी, जिसको इंडियन स्कॉलर सिर्फ लुटेरे के अलावा कुछ भी नहीं मानते हैं, जिसने हिंदुस्तान को सत्रह बार लूटा, इसको तार तार किया और फाइनल में ये जो व्यक्तित्व है ये इस तरह से इंपॉर्टेंट है। अब अगर मैं बात करूँ अलाउद्दीन खिलजी के बारे में, तो आपको भी पता है अलाउद्दीन खिलजी वो व्यक्ति है जिसने सीरी फोर्ट बनवाया था, सीरी का किला बनवाया था और जमायत खाना मस्जिद बनवाई थी। मेरी बात बड़े ध्यान से सुनेंगे वो लोग जिन्होंने सब्जेक्ट पे कमांड कर रखी है। भारत की जो सबसे पहली मस्जिद है जिसको हम कहते हैं चेरामन पेरुमल, सिक्स टू नाइन में पैगंबर इस्लाम के टाइम पे बन गई थी। केरल के त्रिशूर में यह मस्जिद है, हिंदुस्तान की सबसे पुरानी मस्जिद है, क्योंकि हिंदुस्तान की पहली मस्जिद है तो पुरानी होगी। तो केरल के राजा ने इस्लाम धर्म स्वीकार कर लिया था छह सौ उनतीस में, मोहम्मद साहब से खुद मिलकर आए थे वो मदीना शरीफ में। उसके बाद से उन्होंने हिंदुस्तान में पहली मस्जिद बनवाई थी। लेकिन जब हम दिल्ली सल्तनत पढ़ना स्टार्ट करते हैं या जब हम मिडिवल इंडिया पढ़ते हैं, तो मिडिवल इंडिया में हम पढ़ते ये हैं कि हिंदुस्तान की पहली मस्जिद है कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद। और कुब्बतुल इस्लाम मस्जिद याद रखिएगा वो गैर इस्लामिक शैली शैली में बनी पहली मस्जिद है। इस्लामिक शैली में बनी पहली मस्जिद का नाम है जमायत खाना मस्जिद। और जिस जमायत खाना मस्जिद जो इस्लामिक शैली में बनी है उसको बनाया था अलाउद्दीन खिलजी ने। एमपी वर्ग एक हिस्ट्री का कोर्स ऐप पर है क्या सर जी? चैन सिंह मैं ये तो नहीं कह सकता कि कोर्स है कि नहीं है, लेकिन ये है कि जो हिस्ट्री मैं पढ़ाऊंगा वो आपको वर्ग एक में भी काम आ जाएगी, दो में भी काम आ जाएगी, तीन में भी काम आ जाएगी, क्योंकि लेवल हम उसी लेवल पर रख रहे हैं कि स्टूडेंट को प्रीलिम्स की चीज़ें तो मिल जाएं, स्टूडेंट की सबसे बेहतर मेंस में सोच आए, स्टूडेंट मेंस की चीज़ों को बहुत अच्छे से समझे। इसलिए मैं इस तरह की डिकोडिंग करता चल रहा हूँ कि गौरी के सिक्के भी बता रहा हूँ और गजनवी के सिक्के भी बता रहा हूँ।
तो आप मानिए कि ऐप पर जो हिस्ट्री की क्लासें हैं, स्पेशली मैं अपनी बताऊँ मिडिवल इंडिया, आप बिल्कुल उनसे निष्फिक्र हो जाइए। उसमें आपको एमपी वर्ग एक या जो कुछ भी है वो सारे पॉइंट ऑफ व्यू आपको मिल जाएँगे। चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत में मोहम्मद गौरी ने पहला इक्ता किसको प्रदान किया है? यहाँ इक्ता का मतलब है कि भूमि का टुकड़ा, या इसी को हम कहते हैं कि भूमि के टुकड़े का जो स्वामी होता है उसको हम कहते हैं इक्तेदार। मतलब आगे हम देखते हैं कि भारत में इक्ता प्रणाली को शुरू करने वाले व्यक्ति का नाम है अल्तुमिश। अल्तुमिश जो है अपने साम्राज्य का विभाजन इक्ताओं में करेगा और हर एक इक्ते का, एक भूमि का इक्तेदार नियुक्त करेगा। तो मेरा कहना यह है कि सबसे पहले भूमि को वेतन के रूप में सबसे पहले मोहम्मद गौरी ने अपने किस गुलाम को दिया था? मतलब इक्ता प्रणाली को एक्सेप्ट करने वाला या राजकीय वेतन को भूमि के रूप में देने वाली पहली पर्सनालिटी हम जिसे कहते हैं, बिल्कुल सही कहा चैन ने, बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, मतलब कुतुबुद्दीन ऐबक। तो याद रखेंगे कि कुतुबुद्दीन ऐबक वो व्यक्ति हैं जिनको सबसे पहले गौरी ने इक्ता प्रदान किया था। शमसुद्दीन अल्तुमिश वो व्यक्ति हैं जिन्होंने इक्ता प्रणाली की नींव रखी थी। यहाँ इक्ता प्रणाली का मतलब मैं आपको बिल्कुल सिंपल तरीके से समझाऊँगा कि जो भी सैनिक कार्य करते थे, तो जो भी सैनिक अगर एक महीने काम करेगा तो बताइए सैनिक यदि काम करेगा तो वो क्या लेगा? वेतन तो जरूर लेगा। और जब भी सैनिक वेतन लेगा तो इसका सीधा सा मतलब है कि उस समय वेतन नहीं दी जाती थी या वेतन दिया जाता था तो वो इस रूप में दिया जाता था, मतलब भूमि का एक टुकड़ा दे दिया जाता था कि इस पर्टिकुलर एरिया पर आप का अधिकार होगा, आप इस पर खेती करिए, आप इस पर अपना अधिकार रखिए। तो इक्ता प्रणाली के अंतर्गत ही इक्ता सिस्टम को अल्तुमिश ने लागू करके बहुत अच्छे तरीके से अपने साम्राज्य को संगठित करने की कोशिश की। इसी प्रक्रम में जब हम अलाउद्दीन खिलजी का नाम सुनते हैं तो अलाउद्दीन खिलजी याद रखेंगे, ये वो व्यक्ति है अलाउद्दीन खिलजी जो सैनिकों को वेतन के रूप में भूमि नहीं देता है, सैनिकों को वेतन के रूप में ये नगद वेतन देता है। तो कहने का सीधा सा मतलब ये हुआ कि सैनिकों को नगद वेतन देने की परंपरा की शुरुआत कौन करेगा? अलाउद्दीन खिलजी। मैं शॉर्ट में यहाँ पर अला लिख दे रहा हूं, आप समझ जाना। नगद वेतन कौन देगा? अलाउद्दीन खिलजी। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज, दिल्ली में स्थायी सेना कौन रखेगा? तो दिल्ली में जो स्थायी सेना है वो भी सबसे पहले अलाउद्दीन खिलजी महोदय रखेंगे। तो कहने का सीधा सा मतलब हुआ ये। अब यहां पर जो चार ऑप्शन दिखाए गए हैं आपको याद रखेंगे, ये चार ऑप्शन में एक सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है जो मेरे को आपको बतानी है, इसलिए मैं अलग कलर से इसको रिप्रेजेंट कर रहा हूँ कि जब गौरी की डेथ हो जाती है तो गौरी की डेथ के बाद इनमें से सी को आप यदि छोड़ दो, है ना, तो ये सभी लोग अपनी दावेदारी पेश करते हैं। तो मोहम्मद गौरी अपनी डेथ के बाद अपने गुलाम ताजुद्दीन एलदोच, कुतुबुद्दीन ऐबक गुलाम और नसरुद्दीन कुबाचा, इनके बीच साम्राज्य के विभाजन को करके जाता है, क्योंकि इसका कोई पुत्र नहीं है 1205 छह पे। तो कहने का सीधा सा मतलब हुआ ये कि गजनी का शासक जो है, मतलब मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था? गजनी का। तो अपने मरने के बाद अपने एक गुलाम यालदोज को वो गजनी प्रदेश दे जाता है। कुतुबुद्दीन ऐबक को भारतीय विजित प्रदेश दिए जाते हैं, मतलब मोहम्मद गौरी की डेथ के बाद भारतीय विजित प्रदेश दिए जाते हैं। और नसरुद्दीन कुबाचा को दिया जाता है सिंध और मुल्तान, हालाँकि उस समय सिंध को उच्च बोलते थे। तो ये चीज आपको याद रखनी है, ये आपको सबसे इंपॉर्टेंट चीजें याद रखनी है। अब एक सबसे महत्वपूर्ण चीज जो मैं आपको पहले ही क्लियर कर दूँ, ध्यान से सुनेंगे। जो चीज अब बता रहा हूँ ये आपके बहुत काम आएगी और इसमें से आपके बहुत सारे क्वेश्चन हल भी हो जाएँगे। ऐबक जो है इसकी एक बहन है और ऐबक जो है इसकी एक बेटी है। शायद मेरा इशारा आप समझ गए होंगे। मेरा इशारा ये है, दिल्ली सल्तनत का सबसे पहला शासक है ऐबक, जिसने अपने साम्राज्य को विस्तृत करने के लिए, सॉरी विस्तृत करना तो छोड़ो, अपने साम्राज्य को बचाने के लिए इसने मैत्रीवत संबंध बनाए। मैत्रीवत संबंध बनाने का सीधा सा मतलब है कि इसने ब्लड रिलेशन पर आधारित राजनीतिक व्यवस्था स्टार्ट करी। हुआ क्या है, ध्यान से सुनिएगा, कि जो बहन है ऐबक की, जो बहन है ऐबक की बहन को ऐबक ने कुबाचा को दे दिया। इस तरह से सिंध और मुल्तान में कुबाचा जो हैं ये ब्लड रिलेशन में आ जाते हैं, एक दूसरे के ये रिश्तेदार बन जाएँगे और अटैक नहीं करेंगे। अच्छे से सुनिएगा, ऐबक जो है उसने खुद जो है वो शादी की है ताजुद्दीन यालदोज की बेटी से। तो ताजुद्दीन यालदोज जो है उसकी जो बेटी है, तो गजनी के शासक ताजुद्दीन यालदोज की बेटी जो है उनसे शादी की है किसने? ऐबक ने, मतलब ऐबक दामाद हो गया।
किसका दामाद हो गया? अच्छे से देख लीजिए, यालदोज का। और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि ऐबक की जो बेटी थी, ऐबक ने अपनी बेटी दी अपने ही गुलाम को, जिसका नाम है अल्तुमिश। तो अपनी बहन कुबाचा को दी, खुद यालदोज की बेटी से शादी की जो कि गजनी का शासक था, और अपनी बेटी जो है वो अल्तुमिश को दी। तो इस तरह से आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है, मध्यकालीन इतिहास का वो पहला शासक बताइए। तो मध्यकालीन इतिहास का वो पहला शासक जो रक्त संबंधों पर आधारित राजनीति करके या रक्त संबंधों को मजबूत करके राजनीतिक व्यवस्था को स्थायी बनाना चाहता है, जी हाँ, वो है ऐबक। तो इस तरह से आज की कहानी यहीं तक रहने देते हैं। डिटेलिंग हमने करी है, जैसे कि आप देख सकते हैं क्वेश्चन की जो डिटेलिंग है उसको ही हमको ज़्यादातर फोकस करना है। जो सामने आपको पॉइंट लिखे दिख रहे हैं, यदि आपने इन पॉइंटों को अच्छे से क्लियर कर लिया तो आप बिलीव करेंगे कि जिन किताबों से आप क्वेश्चन लगाते चल रहे हैं उनके सारे क्वेश्चन आपसे बन जाएंगे, या यदि आप ऐसा कर भी रहे होंगे तो आप देखेंगे कि आपसे सारे क्वेश्चन बन रहे होंगे सिर्फ इसी वजह से। तो।